Is zero a rational number? Justify. Zero rational number है कि नहीं, इसको जस्टिफाई करना है। तो जीरो है रेशनल नंबर, तो लिख देंगे यहाँ पर आंसर में zero is a rational number. But justify करना है। जस्टिफाई करने का मतलब क्या होता है? जस्टिफाई करने का मतलब होता है कि बताना ये कि ये क्यों है, वाई का आंसर देना। तो zero is a rational number because it can be written as zero upon one. तो जीरो अपान वन के फॉर्म में लिख सकते हैं, मतलब पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, where one is not equal to zero. Question number two, represent each of the following rational numbers on the number line. तो हमने नंबर लाइन ड्रा कर लिया है। Five upon seven, eight upon three, minus twenty three upon six, one point three and minus two upon minus two point four, इन सभी को रिप्रेजेंट करेंगे यहाँ पर। देखिएगा बारी बारी से करेंगे वन बाई वन, तो समझिएगा ध्यान से। फाइव अपान सेवन यह एक प्रॉपर रेशनल नंबर है, तो प्रॉपर रेशनल नंबर्स हमेशा जीरो वन के बीच में या फिर जीरो और माइनस वन के बीच में लाई करते हैं। यदि निगेटिव रहेगा तो जीरो माइनस वन के बीच में लाई करेगा, यदि पॉजिटिव रहेगा तो जीरो और वन के बीच में लाई करेगा। तो फाइव अपान सेवन एक प्रॉपर है क्योंकि न्यूमिनेटर छोटा है डिनोमिनेटर से। तो क्या करेंगे, बस यहाँ पर देखेंगे कि ये सेवन जो है डिनोमिनेटर, तो सेवन होने का मतलब कि जीरो और वन का जो ये स्पेस है उसको सेवन पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। सेवन पार्ट्स में डिवाइड करने के लिए हमें लाइंस खींचनी पड़ेंगी सिक्स। तो हमने यहाँ पर सिक्स लाइंस खींचा है जिससे कि सेवन पार्ट्स में डिवाइड हो गया ये। अब इसमें जो न्यूमरेटर है, इसका जो फाइव है, वो बता रहा है कि जीरो से कितनी बार हम जंप करेंगे राइट साइड में। तो यहाँ से जंप करेंगे फाइव टाइम्स, तो वन टू थ्री फोर फाइव, मतलब ये वाला जो पॉइंट है यही पॉइंट है वो जो हम फाइंड करना चाहते हैं, मतलब फाइव अपॉन सेवन। चलिए एट अपॉन थ्री करते हैं। पहले पहले देखिए यहाँ पर ये इम्प्रॉपर है, तो यदि एट अपॉन थ्री इम्प्रॉपर है तो पहले इसको प्रॉपर में कन्वर्ट कर लीजिए, मतलब थ्री टू जा सिक्स, टू होल टू अपॉन थ्री ऐसा आएगा। तो यहाँ पर जो टू है वो कंप्लीट है, इसका मतलब कि जीरो से वन और टू यहाँ तक तो जंप कर जाएंगे ऐसे ही, तो इसको हम ले लेते हैं रेड। तो यहाँ से हम कर लेते हैं, देखिए वन तो जंप करेंगे, फिर यहाँ से टू जंप कर लेंगे, तो यहाँ तक तो आ चुके हैं दो तक। उसके बाद देखिए टू अपान थ्री है, इसका मतलब कि नीचे डिनोमिनेटर को देखिए पहले तो थ्री है, थ्री मतलब कि टू और थ्री मतलब टू तक तो आ चुके थे, तो टू और थ्री जो आगे वाला इंटरवल है इसमें हम थ्री पार्ट्स करेंगे। थ्री पार्ट्स करने के लिए हमें दो लाइन्स खींचनी पड़ेंगी बस अंदर, वन एंड टू, तो थ्री पार्ट्स हो गया। अब क्या करना है, न्यूमरेटर में देखना है कि टू है, टू है तो इसको दो बार जंप करा दीजिए बस। तो यहाँ से एक बार जंप किया यहाँ और एक बार जंप किया यहाँ, तो यही यही वो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट क्या है ये? एट अपान थ्री, यही आपका है eight upon three, so simple. अब देखिए minus twenty three upon six करना है। देखिए जो minus twenty three upon six है इसको हम कन्वर्ट कर लेंगे पहले मिक्स फ्रैक्शन में। सिक्स टू जा एटीन एंड माइनस रहेगा यहाँ पर, और ये फाइव अपान सिक्स। तो यहाँ पर जो माइनस टू है वो कंप्लीट है, तो माइनस टू कंप्लीट है तो हम जीरो से लेफ्ट साइड में माइनस टू तक जाएंगे। तो यहाँ से जीरो से जाते हैं माइनस टू तक, तो one and two, minus two हो गया, माइनस वन माइनस टू। उसके बाद से फाइव वन सिक्स को रिप्रेजेंट करेंगे, कहाँ? माइनस टू और माइनस थ्री के बीच में। अब यहाँ पर रिप्रेजेंट करने के लिए फाइव वन सिक्स को हम देखेंगे डिनोमिनेटर क्या है, तो डिनोमिनेटर यहाँ पर सिक्स है, इसका मतलब कि हम माइनस टू और माइनस थ्री के बीच में जो ये स्पेस है उसको सिक्स इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, मतलब कि फाइव लाइन्स खींच देंगे तो हो जाएगा। तो हमने फाइव लाइन्स खींचा और ये सिक्स पार्ट्स में डिवाइड हो गया। अब हम क्या करेंगे, ऊपर देखेंगे न्यूमरेटर में, मतलब फाइव है, फाइव है तो माइनस टू से जंप कर जाइए फाइव टाइम्स, मतलब one two three four and five. This is the point, this is the point which is minus twenty three upon six, minus twenty three upon six. अब करते हैं वन पॉइंट थ्री। देखिए वन पॉइंट थ्री को हम लिख सकते हैं मिक्स्ड फ्रैक्शन में one whole three upon ten, है कि नहीं? तो यहाँ पर देखिए वन कंप्लीट है, वन कंप्लीट है मतलब कि यहाँ से जंप कर जाएंगे वन तक, तो वन तक हम यहाँ से जंप कर गए, ठीक है, मतलब यहाँ से हम सॉरी यहाँ पर आ चुके हैं इस पॉइंट पर। अब हमें वन और टू के बीच में थ्री अपान टेन को दिखाना है, तो थ्री अपान टेन को वन और टू के बीच में दिखाने के लिए हमें नीचे देखना पड़ेगा, डिनोमीटर में टेन है, तो टेन है तो वन और टू के टू के बीच में टेन पार्ट्स करने पड़ेंगे, टेन इक्वल पार्ट्स, मतलब नाइन लाइन्स खींचनी पड़ेंगी। तो ये हो जाएगा one two three four five six seven eight nine, मतलब इक्वल पार्ट्स नहीं दिख रहे हैं, बट आप करेंगे थोड़ा सा पेशेंस रख के अच्छे से तो हो जाएगा। देखिए अब हमें ऊपर न्यूमरेटर देखिए थ्री है, थ्री है तो यहाँ से यहाँ से तीन बार जंप करेंगे, वन, ये टू और ये हो गया थ्री, मतलब ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट, यही पॉइंट है वन पॉइंट थ्री हो गया। अब हमें करना है minus two up minus two point four, तो माइनस टू पॉइंट फोर को भी लिख देंगे। देखिए माइनस टू पॉइंट फोर को लिख सकते हैं minus two whole four upon ten, और यहाँ से कैंसिल कर दीजिए, टू टू जो फोर, टू फाइव जो टेन, तो ये हो जाएगा finally minus two whole two upon five. तो अब समझिएगा यहाँ पर minus two point four, minus two point four is equal to लिख सकते हैं minus two whole two upon five, जैसे कि हमने यहाँ बताया। अब हमने यहाँ पर नया एक बना लिया है क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी मैं रिप्रेजेंट कर चुका था minus twenty three upon six को, इसीलिए मैं यहाँ पर अलग अलग नंबर लाइन पे कर रहा हूँ। देखिए minus two whole two upon five करना है तो माइनस टू कंप्लीट है, इसका मतलब कि जीरो से हम माइनस टू जंप कर जाएंगे, तो वन और ये हो गया टू। अब क्या करेंगे, अब देखेंगे कि ये टू अपान फाइव जो प्रॉपर रेशनल नंबर है, यहाँ पर यहाँ पर जो टू अपान फाइव का जो ये फाइव है डिनोमिनेटर में, वो बताता है कि माइनस टू और माइनस थ्री के बीच में फाइव पार्ट्स करेंगे इक्वल, मतलब कि फोर लाइन्स खींच देंगे तो हो जाएगा। तो one two three फोर, तो फाइव पार्ट्स में हो गया। अब यहाँ पर देखिए न्यूमरेटर बता रहा है टू कि इसको सेकेंड वाला लेंगे, मतलब लेफ्ट साइड में, यहाँ से हो जाएगा वन और ये हो जाएगा टू, मतलब ये वाला जो पॉइंट है यही पॉइंट है आपका one point four minus sorry minus two point four, यही आपका है minus two point four. This is your representation of all these numbers. Question number three, find a rational number between. देखिए यदि हमें दो नंबर्स के बीच में एक रेशनल नंबर निकालना हो तो मूल मंत्र यही है कि दोनों को ऐड करो और टू से डिवाइड करो, दोनों को ऐड करो टू से डिवाइड करो। चलो करते हैं। तो यहाँ पर एक रेशनल नंबर निकालना है तो ऐड कर दीजिए और टू से डिवाइड कर दीजिए। क्या मिलेगा यहाँ पर ऐड करने पर? यहाँ देखिए ये फोर्टी होगा एलसीएम, और यहाँ सॉल्व करेंगे तो मिलेगा फिफ्टीन प्लस सिक्सटीन, और डिवाइड भी करना है टू से, टू अपन वन, मतलब यहाँ पर क्या आ जाएगा thirty one upon forty upon two upon one, तो ये वन से मल्टीप्लाई होता है यहाँ पर और बीच बीच में मल्टीप्लाई हो जाता है, तो ये मिल जाएगा आपको thirty one upon eighty. Thirty one upon eighty is one, एकदम मिडिल पॉइंट है थ्री अपान एट और टू अपान फाइव का। ठीक वैसे यहाँ फाइंड करेंगे, दोनों को ऐड करिए, one plus one point three plus one point four, divide कर दीजिए टू से, ये हमारा ये मिल जाएगा। तो क्या मिलेगा यहाँ पर two point seven upon two कटेगा यहाँ पर तो मिलेगा वन पॉइंट टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा ten. This is one rational number between this two. अब यहाँ भी करेंगे, इन दोनों को भी ऐड करिए और टू से डिवाइड करिए, तो minus one plus one upon two कर देंगे और इसको ब्रैकेट में क्लोज कर देते हैं और फिर डिवाइड कर देंगे टू से। तो यहाँ पर क्या मिलेगा, देखिए यहाँ सॉल्व करेंगे तो मिलेगा माइनस वन अपान टू, और इसको टू से डिवाइड यदि करेंगे, टू से डिवाइड करने का मतलब यही है कि मल्टीप्लाई करेंगे वन अपान टू से, है ना। इसको जब मल्टीप्लाई चेंज करते हैं तो वन अपान टू कर देते हैं, यहाँ हो जाएगा माइनस वन अपान फोर। ये हो गया आपका माइनस वन और वन अपान टू के बीच में एक नंबर। मिडिल पॉइंट फाइंड कर रहे हैं हम लोग, एक निकालना है तो ऐसे ही करिएगा, सिंपल रहेगा बिल्कुल। अब यहाँ पर देखिए कैसे करेंगे, चलिए फोर्थ वन करते हैं, minus three one four and minus two one five, इनके बीच में निकालना हो तो ऐड करिए वैसे ही, तो माइनस थ्री अपन फोर में ऐड कर देंगे माइनस टू अपन फाइव, यहाँ ब्रैकेट बड़ा ब्रैकेट लगा देंगे बाहर से, फिर डिवाइड कर देंगे इसको टू से, यही सॉल्व करना है। सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, यहाँ पर एलसीएम ले लेंगे फोर और फाइव का, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी, फोर फाइव ट्वेंटी होता है, फाइव थ्री फिफ्टीन हो जाएगा, माइनस फिफ्टीन, और यहाँ देखिए प्लस और माइनस में मल्टीप्लाई होगा तो माइनस ही रहेगा, तो माइनस रख देते हैं, फाइव फोर ट्वेंटी एंड फोर टू जा एट, तो ये हो गया माइनस एट, और इसको ब्रैकेट में बंद करिए, डिवाइडेड बाई टू। फाइनली यहाँ पर हमारा जो आंसर आएगा, देखिए माइनस ट्वेंटी थ्री अपान ये हो जाएगा ट्वेंटी डिवाइडेड बाई टू, मतलब आ जाएगा माइनस ट्वेंटी थ्री अपान ये हो जाएगा फोर्टी।
तो minus twenty three upon forty is one is the middle point of this two. Okay, अब यहाँ भी वही सही कर ऐड कर देंगे, टू से डिवाइड कर देंगे, ऐड कर दीजिए और टू से डिवाइड कर दीजिए, तो क्या मिलेगा देखिए यहाँ पर ये हो जाएगा नाइन एलसीएम और ये थ्री आ जाएगा और डिवाइडेड बाई टू होगा, थ्री वन जा थ्री होगा यहाँ पर, थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा। फिर यदि वन अपान थ्री और यहाँ पर यदि हम यदि यहाँ पर मल्टीप्लाई को डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे तो वन अपान टू हो जाएगा, मतलब वन अपान सिक्स आएगा। One upon six is the middle point of one upon nine and two upon nine. तो ऐसे करके आप एक फाइंड कर लेंगे, बस ऐड करना है, टू से डिवाइड करना है, that's it, very simple. Question number four, find three rational numbers lying between three upon five and seven upon eight. How many rational numbers can be determined between these two numbers? सबसे पहले हम थ्री रेशनल नंबर्स फाइंड कर लेते हैं थ्री अपॉन फाइव और सेवन अपॉन एट के बीच में। हम एक नंबर लाइन ड्रा कर लेते हैं ताकि दिखाई दे कि हम कहाँ पर फाइंड कर रहे हैं, कौन कौन से फाइंड कर रहे हैं। ओके, तो यहाँ पर ले लेते हैं लेफ्ट साइड में थ्री अपॉन फाइव, क्योंकि ये छोटा है सेवन अपॉन एट से, और सेवन अपॉन एट ले लेते हैं राइट साइड में। सबसे पहले हमारा जो काम रहेगा, हम इसका मिडिल पॉइंट फाइंड करेंगे, ये वाला पॉइंट, और मिडिल पॉइंट फाइंड करने के लिए दोनों को ऐड करेंगे, टू से डिवाइड कर देंगे। तो थ्री अपॉन फाइव और सेवन अपॉन एट को हमने ऐड कर दिया और टू से डिवाइड करेंगे, क्या मिलेगा हमें यहाँ, हमें ये मिलेगा सॉल्व करने पर फिफ्टी नाइन अपान फोर्टी। यहाँ पर देखिए डिवीजन को मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे और वन अपान टू कर देंगे, ये आपका आ जाएगा फिफ्टी नाइन अपान एट्टी। तो पहला हमारा रेशनल नंबर फाइंड हो चुका है और यहाँ पर लिख देते हैं फिफ्टी नाइन अपान एट्टी। ध्यान दीजिएगा दूसरा फाइंड करेंगे हम थ्री अपान फाइव और फिफ्टी नाइन अपान एट्टी के बीच में, यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर रेशनल नंबर होगा इन दोनों के बीच में, दोनों को ऐड करेंगे, टू से डिवाइड करेंगे तो मिल जाएगा दोनों के एकदम मिडिल पॉइंट। थ्री अपान फाइव और फिफ्टी नाइन अपान एट्टी को सम करेंगे और टू से डिवाइड करेंगे, यहाँ पर एलसीएम होगा एट्टी, फाइव से डिवाइड करेंगे सिक्सटीन आएगा, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, और ये आपका आ जाएगा one hundred seven upon one hundred sixty. तो हमने फाइंड कर लिया second rational number one hundred seven upon one hundred sixty. अब हमें फाइंड करना है थर्ड, थर्ड फाइंड करेंगे इसके बीच में। देखिए ध्यान दीजिएगा यहाँ पर मतलब कि फिफ्टी नाइन अपान एट्टी और सेवन अपान एट के बीच में, तो फिफ्टी नाइन अपान एट्टी और सेवन अपान एट को ऐड करेंगे, टू से डिवाइड करेंगे, तो मतलब कि यहाँ पर आ जाएगा one hundred twenty nine upon one hundred and sixty. तो हमने यहाँ पर आप देख रहे हैं थ्री अपान फाइव और सेवन अपान एट के बीच में हमने थ्री रेशनल नंबर्स फाइंड कर लिया है।
तो ध्यान समझिएगा यहाँ पर सेकेंड पार्ट भी है यहाँ पर, how many rational numbers can be determined between these two numbers. तो इन दोनों के बीच में मतलब three upon five and seven upon eight के बीच में कितने रेशनल नंबर्स को डिटरमाइन किया जा सकता है। तो जरा आप ध्यान से देखेंगे थ्री अपन फाइव और one hundred seven upon one sixty के बीच में भी फाइंड कर सकते थे हम, फिर यहाँ पर फाइंड करने के बाद इस, इन दोनों के बीच में भी फाइंड कर सकते थे यहाँ पर, फिर इन दोनों के बीच में ऐसे ही देखिए one hundred seven upon one sixty और फिफ्टी नाइन अपन एट्टी के बीच में फाइंड कर सकते थे। फिर यहाँ जब मिलता हमें तो इनके और इनके बीच में फाइंड कर सकते हैं यहाँ पर, फिर इनके और इनके बीच में फाइंड कर सकते थे यहाँ पर। ऐसे करते करते आप कितने फाइंड कर सकते थे, इनफाइनाइट। तो पूछा है कि how many rational numbers can be determined between these two numbers, तो infinitely many numbers can be determined between these two numbers. और इनफैक्ट जो ट्रूथ है वो ये है कि किसी भी दो रेशनल नंबर के बीच में infinite number of rational number find कर, पाए जाते हैं। तो इसका question number five, find four rational numbers between three upon seven and five upon seven.
इसका आंसर होगा।
यहाँ पर हम डिफरेंट तरीके से अप्रोच करेंगे क्योंकि यहाँ पर हमें फोर फाइंड करना है रेशनल नंबर्स। और तब ध्यान दीजिए थोड़ा सा यहाँ पर थ्री अपन सेवन यहाँ पर है नंबर लाइन पर और फाइव अपन सेवन यहाँ है, हमें इनके बीच में फोर रेशनल नंबर फाइंड करना है। तो ध्यान दीजिएगा यदि कोई रेशनल नंबर है उन दोनों का डिनोमिनेटर यदि सेम है, जैसे यहाँ पर देखिए सेवन है और यहाँ भी सेवन है, तो केवल न्यूमरेटर में देखेंगे कि बीच में कोई नंबर लाई करता है क्या न्यूमरेटर के बीच में, मतलब कि थ्री के बाद क्या आता है फोर और उसके बाद आता है फाइव, मतलब एक नंबर तो आसानी से मिल जाता। यदि हमें इस इन दोनों के बीच में एक नंबर फाइंड करना रहता तो आप बता देते कि यहाँ पर एक नंबर है फोर अपन सेवन, लेकिन हमें एक तो फाइंड नहीं करना है, हमें कर, क्या करना है फोर रेशनल फाइंड करना है। तो यहाँ पर देखिए ध्यान से, हमें फोर रेशनल फाइंड करना है, इसलिए हम इसके न्यूमरेटर को बढ़ा देंगे। लेकिन न्यूमरेटर को कैसे बढ़ा देंगे, हमें डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर दोनों को साथ में बढ़ाना पड़ेगा। ये दोनों को साथ में बढ़ाएंगे तो न्यूमरेटर में, दोनों के न्यूमरेटर में, मतलब थ्री वन सेवन और फाइव वन सेवन दोनों के न्यूमरेटर में डिफरेंस बढ़ जाएगा, और जब बढ़ जाएगा तो आसानी से हम फाइंड कर सकते हैं। चलिए टू से मल्टीप्लाई करके पहले चेक करते हैं कि टू से मल्टीप्लाई करने पर कितना बढ़ता है डिफरेंस। जैसे यहाँ पे मान लीजिए हम टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, यहाँ भी करना पड़ेगा टू से, ये नंबर बन जाएगी कितना, थ्री टू जा सिक्स अपान सेवन टू जा फोर्टीन, इतना हो जाएगा। यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई करिए न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में भी, फाइव टू जा ये हो जाएगा टेन अपान सेवन टू जा फोर्टीन। अब ये बताइए सिक्स और टेन में डिफरेंस कितना बढ़ा, सिक्स के बाद क्या आता है सेवन आता है, एट नाइन, लेकिन हमें इसके बाद टेन आता है, तो हमें थ्री रेशनल नंबर मिल जाएंगे। यदि सबके नीचे यदि हम फोर्टीन फोर्टीन लिख दें तो थ्री रेशनल नंबर आसानी से मिल जाएंगे, लेकिन हमें निकालना है फोर, तो ये भी टू से मल्टीप्लाई नहीं करना है, मतलब हमें थ्री से करना पड़ेगा। तो ऐसे ही आप चेक कर लेंगे पहले कि किससे मल्टीप्लाई करने पर हमें हमारे फोर रेशनल नंबर मिल जाएंगे, तभी आपको एग्जैक्ट आंसर मिल पाएगा।
इसका मतलब कि हम यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में थ्री से। यदि हम यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई करें और यहाँ भी यहाँ भी थ्री से और यहाँ भी थ्री से, तो ये दोनों नंबर्स बदल जाएंगे। थ्री थ्री नाइन अपान ये सेवन थ्री ट्वेंटी वन हो जाएगा और यहाँ हो जाएगा फिफ्टी फिफ्टीन अपान सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। अब आप देखिए नाइन और फिफ्टीन के बीच में जो डिफरेंस है वो का इनफ है फोर रेशनल नंबर फाइंड करने के लिए। मतलब कि जो इसके नेक्स्ट रेशनल नंबर होगा वो होगा, नेक्स्ट नहीं होगा, मतलब जो इसके आगे एक नंबर होगा वो होगा ten upon twenty one, again eleven upon twenty one, twelve upon twenty one, thirteen upon twenty one. तो हमें फोर ही निकालना है तो यही चार नंबर से ले लेंगे। जहाँ पर हमें कैंसिल करने लायक रहेगा, मतलब थोड़ा सा रिड्यूस कर सकते हैं इसको, स्टैंडर्ड फॉर्म बना सकते हैं, वहाँ कर लीजिएगा। जैसे यहाँ पर थ्री फोर जा ट्वेल्व एंड थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, तो इसको फोर अपान सेवन लिख सकते हैं, या फिर ट्वेल्व अपान ट्वेंटी वन रखने देंगे तब भी सही है। तो हमारे जो नंबर्स मिल जाएंगे फोर रेशनल नंबर्स, वो मिल जाएंगे ten upon twenty one, eleven upon twenty one and four upon seven and then thirteen upon twenty one. अब इनको यदि हम question number seven, find six rational numbers between two and three. देखिए टू और थ्री के बीच में हमें सिक्स रेशनल नंबर फाइंड करना है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले टू अपान वन लिखेंगे, थ्री अपान वन। देखिए डिनोमिनेटर दोनों का सेम है तो हमें देखना होगा कि न्यूमिनेटर में डिफरेंस कितना है। तो टू और थ्री के बीच में डायरेक्टली कोई भी रेशनल नंबर फाइंड नहीं किया जा सकता। तो क्या करेंगे फिर, हमें न्यूमरेटर को इंक्रीज करना पड़ेगा। तो न्यूमरेटर को इंक्रीज करेंगे किस नंबर से मल्टीप्लाई करके, तो किस नंबर से मल्टीप्लाई करने पर रिक्वायर्ड डिफरेंस हो जाएगा जिससे कि हमें सिक्स रेशनल नंबर फाइंड करना आसान हो जाए। तो हमें उसे फाइंड करने के लिए यहाँ पर जो सिक्स दिया है, सिक्स में यदि एक ऐड कर दें सेवन, तो सेवन से मल्टीप्लाई करने पर आ जाएगा। लेकिन देखिए हर सारे क्वेश्चंस में नहीं होगा, केवल ऐसे ही क्वेश्चंस में होगा जिसमें न्यूमरेटर में डिफरेंस वन हो। जैसे देखिए यहाँ पे टू और थ्री में क्या डिफरेंस है, वन। यदि ऐसा नंबर हो तभी यहाँ पर जितना पूछा रहेगा उसमें वन ऐड करके आसानी से फाइंड कर सकते हैं। मतलब कि हम सिक्स प्लस वन कर दें तो मिल जाएगा सेवन, और सेवन से यदि मल्टीप्लाई कर दें न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में यहाँ भी सेवन से और यहाँ भी सेवन से, तो जो नंबर मिलेंगे यहाँ पर फोर्टीन अपान सेवन। देखिए ये नंबर टू अपान टू जो नंबर है ना वो फोर्टीन अपान सेवन एकदम एग्जैक्टली उसी के बराबर है, है ना, इतना is equal to to है। और यहाँ देखिए सेवन थ्री ट्वेंटी वन अपान सेवन हो जाएगा और ये भी जो है थ्री के बराबर है। अब इन दोनों के बीच में देखिए न्यूमरेटर में डिफरेंस बढ़ चुका है, मतलब अब न्यूमरेटर में डिफरेंस कितना हो गया, फोर्टीन है यहाँ पर और यहाँ ट्वेंटी वन है, तो इसके आगे वाला नंबर होगा fifteen upon seven, sixteen upon seven, seventeen upon seven and eighteen upon seven, nineteen upon seven and twenty upon seven. यही हमारे सिक्स नंबर्स होंगे।
तो these are the required six rational numbers between two and three. तो ऐसे करके आप फाइंड कर लेंगे। Okay, question number seven, find five rational numbers between three upon five and two upon three. यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो देखिए थ्री अपन फाइव का डिनोमिनेटर है फाइव और टू अपन थ्री का डिनोमिनेटर है थ्री। तो यहाँ पर डिनोमिनेटर अलग अलग है। तो यदि डिनोमिनेटर अलग होता है तो इस केस में हम आसानी से फाइंड करने के लिए और सही पोजीशन में इक्वल दूरी पर फाइंड करने के लिए रेशनल नंबर्स करते क्या है, एक वैल्यू फाइंड करते हैं डी। तो लिख लेते हैं यहाँ पर सॉल्यूशन। आप क्या करोगे कि इसको मान लोगे कि ये x है और ये मान लोगे कि ये y है, और इन दोनों के बीच में जो निकालना है जितने नंबर्स को, जैसे फाइव निकालना है तो इसको मान लोगे n। n मतलब नंबर है, number of rational numbers you need to find. तो n बराबर यहाँ पे क्या आ गया फाइव। तो क्या करना है हमें, एक वैल्यू निकालना है d पहले। तो d बराबर निकालना क्या है, y माइनस एक्स, मतलब कि y में से x को माइनस कर दीजिए, जितना आएगा उसमें n प्लस वन से डिवाइड कर दीजिए। तो यहाँ पर वैल्यू करेंगे, फाइंड करेंगे तो कितना आएगा, देखिए टू अपान थ्री में से माइनस कर दीजिए थ्री अपान फाइव और इसको डिवाइड कर दीजिए, n इक्वल टू फाइव है यहाँ पर, तो फाइव प्लस वन, ठीक है, जितना रेशनल नंबर निकालना होता है उसे डिवाइड कर देते हैं। तो यहाँ पर क्या मिल जाएगा, देखिए सॉल्व करेंगे, फाइव फिफ्टीन हो जाएगा इसका एलसीएम, और थ्री से डिवाइड करेंगे थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फाइव फाइव टू जा टेन माइनस एंड यहाँ पे हो जाएगा नाइन, तो और होल अपान यहाँ पे हो जाएगा सिक्स। सॉल्व करेंगे तो मिलेगा वन अपान फिफ्टीन और फिफ्टीन सिक्स जा नाइन्टी, तो वन अपान नाइन्टी आएगा मतलब डी की वैल्यू। तो जो डी की वैल्यू यहाँ पर आई, बस इसी को थ्री अपान फाइव में ऐड करते जाना है। जैसे जैसे ऐड करेंगे one time, two times, three times, four times, वैसे वैसे अलग अलग नंबर्स निकलते जाएंगे। कैसे मतलब, देखिए ध्यान से। फर्स्ट जो फर्स्ट रेशनल नंबर होगा वह हो जाएगा, देखिए x में जो x है आपका, x में ऐड कर देंगे वन इंटू डी, तो कितना आएगा, वन इंटू डी मतलब कि केवल d ऐड करिए यहाँ पर, तो यहाँ पर हो जाएगा x का वैल्यू है थ्री अपन फाइव, तो थ्री अपन फाइव में हमें ऐड करना है d one upon ninety, fifty five upon, देखिए ये आ जाएगा फिफ्टी फाइव अपान नाइन्टी। ये हमारा होगा पहला rational number. Second rational number निकालने के लिए x प्लस, यहाँ पर देखिए x plus two into d कर देंगे, तो यहाँ पर जो x की वैल्यू है थ्री अपन फाइव ही रहेगी, प्लस यहाँ पर हो जाएगा बस टू अपन नाइन्टी, हो जाएगा twenty eight upon forty five. तो ये हो गया सेकेंड रेशनल नंबर। तो थर्ड रेशनल नंबर होगा आपका x plus three into d, nineteen upon thirty. तो ऐसे हमने थ्री फाइंड कर लिया। अच्छा, यहाँ पर हम कैंसिल आउट कर सकते हैं इले फाइव से, तो फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव अपान फाइव से यहाँ करेंगे तो मिलेगा हमें एटीन। तो ये पहला ये था, दूसरा ये, तीसरा ये। अब निकालेंगे fourth, twenty nine upon forty five. Now the last one, यहाँ पर करेंगे एक्स प्लस फाइव डी, मतलब ये आ जाएगा fifty nine, fifty nine upon ninety. तो हमारे पास जो रेशनल नंबर्स आ गए, first one is this, second one is this and third, fourth and fifth. Okay, तो ऐसे करके आप फाइंड कर सकते हैं फाइव रेशनल नंबर्स यदि डिनोमिनेटर इक्वल नहीं है तब। आसान है तरीका, बस आपको करना क्या है, केवल डी तो फाइंड करना है पहले, y minus x upon n plus one कर लेना है। ये फाइंड करने के बाद बस यहाँ पर x, x plus one into d, x plus two into d, x plus three into d, ऐसे करके फाइंड कर लेना है। Okay, question number eight, insert sixteen rational numbers between two point one and two point two. ये क्वेश्चन बहुत आसान है। कैसे? देखिए 2.1 और 2.2 के बीच में 16 रेशनल नंबर फाइंड करना है। यदि आप डायरेक्टली सोचेंगे तो 2.1 और 2.2 के बीच में कोई भी नंबर नहीं दिख रहा, बट यदि हम यहाँ पर लिखें we have, देखिए 2.1 को हम लिख सकते हैं is equal to two point one zero zero, ये दोनों बराबर होगा, है ना। 1 के आगे जीरो बढ़ाते हैं तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, तो ये 2.1 को लिख सकते हैं two point one zero zero, two point two को लिख सकते हैं two point two zero zero. अब यहां पर आप देख सकते हैं इन दोनों के बीच में, मतलब कि 2.100 और 2.200, इन दोनों के बीच में हमें 99 रेशनल नंबर मिल चुके हैं। अच्छा, कौन कौन है वो, तो हम यहां पर लिख देते हैं clearly 2.1 is equal to 2.100, but इसके आगे वाला जो नंबर है, इससे जो बड़ा नंबर है, जस्ट बड़ा नंबर, वो होगा 2.101। मतलब इसके जस्ट आगे वाला एक नंबर हम कंसिडर कर सकते हैं 2.101। इसके आगे क्या होगा, 2.102, 2.103।
Two point one zero four, फिर यहाँ पे होगा two point one zero five, two point one zero sorry one one zero ten, sorry one one six ना, one zero six, two point one zero six. ऐसे ही डॉट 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 करके हम कहाँ तक जा सकते हैं, less than two point one nine nine, और इसके बाद क्या होगा, इसके बाद होगा टू पॉइंट टू जीरो जीरो, और ये नंबर यही है। तो आप देख रहे हैं इतने सारे, मतलब 99 है, ये टोटल 99 होंगे। आपके बुक में जो आंसर दिया है वो केवल इस, इस, इसमें से पांचवें नंबर पर जो नंबर है फाइव फाइव के मल्टीपल्स में नंबर को लिया है, मतलब ये वाला नंबर पहले दिया है आपके बुक में, उसके बाद फाइव और ऐड करेंगे तो मिलेगा two point one zero, two point one one zero, तो टू पॉइंट वन वन दिया हुआ है। तो हम लिख सकते हैं कि hence sixteen rational numbers between two point one and two point two are, क्या क्या लिखेंगे, देखिए इसमें से कोई भी चूज कर सकते हैं आप, आप, आप ले लीजिए इसको वन टू थ्री ऐसे लिख दीजिए सिक्सटीन टाइम्स, है ना, ये भी आंसर करेक्ट होगा। लेकिन आपके बुक में जो दिया हुआ है वो मैं हम लिख देते हैं। देखिए पहला जो नंबर लिखा हुआ है, लिखा है कि two point one zero five लिखा है, मतलब पाँच पाँच का डिफरेंस ले रहा है, मतलब ये पांचवा नंबर ये पहला लिया है, उसके बाद one, one zero six, one zero seven, one zero eight, one zero nine को छोड़ दिया है, फिर वन वन जीरो लिखा है, मतलब इसके बाद वाला जो नंबर होगा वो होगा two point one one zero, और इसी को लिख दिया है टू पॉइंट वन वन, ओके। अब इसके आगे वाला नंबर लिखा है फाइव ऐड किया है फिर से, इसमें फाइव ऐड कर दीजिए, मिलेगा टू पॉइंट वन वन फाइव, इसके आगे वाला number two point one two zero, फिर उसके आगे वाला टू पॉइंट वन टू जीरो के बाद वन टू फाइव, फिर two point one three zero, फिर लिखा है two point one three five, फिर two point one four zero, फिर two point four one four five, फिर two point one five जीरो, फिर two point one five five, ऐसे ही करते करते सिक्सटीन टाइम्स आप लिख सकते हैं ना, वही सिक्सटीन नंबर्स दिया हुआ है आपके बुक में, लेकिन जरूरी नहीं कि यही आंसर होगा, आप जो है ये भी लिख सकते हैं। यहाँ से स्टार्ट करिए two point one zero one, two point one zero two, two point one zero three और two point one one six, one one six, वहीं तक आंसर हो जाएगा। हमें केवल क्या निकालना है, सिक्सटीन ही तो निकालना है। तो कोई भी इस नाइन्टी नाइन में से आप सिक्सटीन चूज कर लीजिएगा, that will be your answer. और यहाँ से क्लियरली विजिबल है, तो डेसिमल नंबर्स में ऐसे करेंगे तो आसानी से निकल जाएगा। लेकिन ऐसे question number nine, state whether the following statements are true और false, give reasons for your answer. यहाँ पर हमें पहले बताना है कि ट्रू है या फॉल्स है। यदि ट्रू है तो बताना है कि रीजन देना है कि क्यों ट्रू है, यदि फॉल्स है तो क्यों फॉल्स है। चलिए पढ़ते हैं first, first one, every natural number is a whole number. तो नेचुरल नंबर्स को तो लिखते हैं वन से, one two three four dot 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 होता है, ये होता है नेचुरल नंबर्स। होल नंबर्स कहाँ से होता है? जीरो से होते हैं, zero one two three four dot dot dot. ये बताइए, इसमें देखिए कह रहा है कि एवरी नेचुरल नंबर, ये सारे नेचुरल नंबर्स होल नंबर्स में होते हैं, तो बिल्कुल होते हैं। देखिए यहाँ से स्टार्ट है बिल्कुल, तो this is a true statement. और रीजन भी यही देंगे, ऐसे आप लिख के दिखा देंगे कि इसमें ये सारे नंबर्स हैं और इसमें जीरो से स्टार्ट होता है, देयरफॉर इट इज करेक्ट। यहाँ देखिए reason, every whole number is a natural number. तो एवरी होल नंबर कैसे हो सकता है? Zero is not a whole number. तो जीरो वन टू थ्री से स्टार्ट होता है यहाँ पर, और यहाँ पर तो वन से स्टार्ट होता है, तो इसमें जीरो है ही नहीं, तो दिस इज फॉल्स। ओके, यहाँ देखिए every integer is a whole number. तो सारे इंटीजर्स होल नंबर कैसे हो सकते हैं? निगेटिव नंबर्स तो, निगेटिव नंबर्स जो होते हैं वो इंटीजर होते हैं। निगेटिव नंबर्स जैसे कि माइनस टू है, माइनस थ्री है, माइनस फोर है, माइनस वन है, ये, ये सारे नंबर्स होल नंबर नहीं होते, इस कारण से ये फॉल्स है। This is false because negative numbers are not whole numbers, therefore it is false. यहाँ देखिए every integer is a rational number. तो क्या सारे इंटीजर्स रेशनल नंबर होते हैं? तो बिल्कुल होते हैं, यस दिस इज ट्रू। तो क्यों, क्यों होगा ये, व्हाट इज द रीजन? क्योंकि किसी भी रेशनल नंबर को, किसी भी इंटीजर को, जैसे मान लीजिए कोई इंटीजर लेते हैं टू, टू को हम लिख सकते हैं टू अपान वन, माने पी अपान क्यू के फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जा सकता है, इसलिए रेशनल नंबर होते हैं एवरी इंटीजर। जैसे कोई भी इंटीजर लीजिए, माइनस टू ले लीजिए, माइनस टू को लिख सकते हैं माइनस टू अपान वन। यदि लेते हैं आप कोई इंटीजर, जैसे मान लीजिए ले लेते हैं माइनस फाइव, तो इसको लिख सकते हैं माइनस फाइव अपान वन। मतलब कि सारे इंटीजर्स के नीचे हम डिनोमिनेटर में वन ला करके पी बाई क्यू के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इसीलिए ये करेक्ट है। Now the next one, fifth one, every rational number is an integer. क्या सारे रेशनल नंबर इंटीजर हैं? नहीं। जैसे वन अपान टू क्या है? This is a rational number but it is not a, not an integer, क्योंकि इंटीजर तो होते हैं one two three four minus one minus two, इसमें तो वन अपान टू है, पी बाई क्यू के फॉर्म में है, तो ये नहीं होगा, तो this is false. Now the last one, six one, every rational number is a whole number. बिल्कुल गलत है।
क्योंकि वन यदि टू अपन थ्री ले लें तो two upon three is a rational number but it is not a whole number, है ना। यदि आपको बस एक रीजन में ना एक एग्जाम्पल दे देना है बस, तो एक ही एग्जाम्पल देकर के आप कंट्रास्ट पैदा कर देंगे तो फॉल्स होने का जस्टिफिकेशन हो जाएगा, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पर दिया, ठीक वैसे आप कर सकते हैं। तो ये आपके हैं नाइन क्वेश्चंस। यदि आपको अच्छा लगा ये वीडियो तो आप इसको लाइक कर दीजिए, इस वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, और कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। यदि डाउट नहीं भी है तब भी कमेंट बॉक्स में लिखेंगे मेरे लिए तो अच्छा होगा। ओके, और किसी भी एक्सरसाइज का सोल्यूशन चाहिए तो बिल्कुल आप बेझिझक कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और जो चैप्टर आपके स्कूल में चल रहा हो वो मुझे बताते रहिए ताकि मैं उसको, उसका सोल्यूशन अपलोड करता रहूँ। Okay, thank you so much for watching, bye.